नमस्ते, सत श्री अकाल, प्रणाम। आप सभी का स्वागत है आपके फेवरेट यूट्यूब चैनल में English Guru Vikram Sir, और मैं vikramshelake आपका दोस्त आपके लिए आज लेके आ रहा हूँ आ रहा हूँ noun clause. Noun clause ये एक सब टाइप है Subordinate Clause का। Subordinate Clause के तीन सब टाइप है, noun clause, एडजेक्टिव और रिलेटिव क्लॉज। एडजेक्टिव क्लॉज को ही हम रिलेटिव क्लॉज कहते हैं, और तीसरा क्लॉज है एडवर्ब क्लॉज। क्लॉज के बेसिकली तीन भाग होते हैं, ये हमने हमारे दूसरे वीडियो में डिस्कस किया है, जो मैंने क्लॉजेस पे एक सेपरेट वीडियो किया है, how to identify the clauses types and the types of sentences. आप वो वीडियो जरूर देखिए। तो चलिए आज के वीडियो में हम देखते हैं कि noun clause को कैसे आइडेंटिफाई किया जाए और noun clause की Functions कौन-कौन की कौन-कौन सी रहती है। पहले देखते हैं noun clause को कैसे आइडेंटिफाई किया जाए, how to identify clause type. Examples यहाँ पे मैंने सात लिखी है। क्लॉज, Subordinate Clause हम कैसे डिसाइड करते हैं, conjunction जहाँ पे है उस conjunction से हम शुरुआत करते हैं, शुरुआत करते हैं और हम जाते हैं उस सेंटेंस में जब तक दूसरा subject और दूसरा वर्ब ना मिले। अगर ना मिलता है तो फुल स्टॉप तक हम अंडरलाइन कर देते हैं। देखिए इस सेंटेंस में I knew where I could find him, ये है conjunction where I could find him, और वेयर से हिम तक हम गए, ये हो गया हमारा Subordinate Clause. यहाँ पे वही है where I could find him, यहाँ पर भी वही है where I could find him. जानबूझकर मैंने ऐसे तीन डिफरेंट सेंटेंसेस लिए हैं जिनमें Subordinate Clause का वर्डिंग सेम है। देखिए यहाँ पे I knew where I could find him, I went to the place where I could find him, I went where I could find him. तीन अलग-अलग सेंटेंसेस में एक ही Subordinate Clause है और वो तीन अलग-अलग सेंटेंसेस में different type of subordinate clause है। देखिए कैसे है, noun clause को कैसे आइडेंटिफाई किए। जो main clause रहता है उस main clause को अगर आप व्हाट से क्वेश्चन पूछेंगे, व्हाट से, तो आपको noun clause मिल जाएगा या नाउन मिल जाएगा। एक वर्ड है noun, I open the door, what I opened the door, that's right. The door जो मिल गया वो मुझे नाउन मिल गया। I told him a story, what I told him a story, so a story क्या है, नाउन है। इस सेंटेंस में देखिए व्हाट आई न्यू, मुझे क्या पता था, where I could find him, इसलिए ये है noun clause. क्या है, noun clause.
अब इस सेंटेंस में देखिए, what I went to the place, ये फुलिश क्वेश्चन हो गया, ये तो noun clause नहीं हो सकता। इस सेंटेंस में देखिए, व्हाट आई वेंट, मैं क्या गया, ये भी क्वेश्चन ही फुलिश है, आंसर ढूंढना डबल फुलिश हो जाएगा, तो ये भी noun clause नहीं है। तो फिर ये दोनों से दोनों क्लॉज, दो जो क्लॉज है वो कौन से है, ये जो दो क्लॉजेस है वो कौन से है। देखिए, अगर हम क्लॉज का ही सवाल करें, Subordinate clause का ही सवाल करें और उसका आंसर उसके पीछे आने वाला नाउन मिलता है, तो ये Subordinate clause जो है वो एडजेक्टिव क्लॉज है। सेकेंड टेक्निक देखिए, where I could find him, मैं उसे कहाँ ढूंढ सकता था, the place, at that place, the place, मतलब ये जो है ये एडजेक्टिव क्लॉज है। कौन सा क्लॉज है? एडजेक्टिव क्लॉज है। मेरा क्लॉजेस के ऊपर जो जनरल वीडियो है वो देखना मत भूलिए, उस वीडियो से आपके जो बेसिक कंसेप्ट्स है वो पूरे क्लियर हो जाएंगे। तीसरा देखिए, I went where I could find him, ये एडजेक्टिव क्लॉज हो सकता है क्या? Noun clause नहीं है, हमें पता है। एडजेक्टिव क्लॉज हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि इसके पीछे नाउन नहीं है, इसके पीछे नाउन नहीं है, मतलब ये noun clause नहीं है, एडजेक्टिव क्लॉज नहीं है, बचा क्या? एडवर्ब क्लॉज। एडवर्ब क्लॉज का एक शॉर्टकट भी है, जहां, वहां, क्योंकि, जब, इसलिए, ये सब ट्रांसलेशन हो जाता है एडवर्ब क्लॉज में। देखिए, जहां मैं उसको ढूंढ सकता था मैं वहां गया, ये जो है वो एडवर्ब क्लॉज है। कौन सा क्लॉज है? एडवर्ब क्लॉज। आगे देखिए, he could have won if he had tried, the teacher asked him if he had tried. दोनों सेंटेंसेस में है इफ ही हैड ट्राइड। देखिए ये noun clause है क्या? What he would have won, उस वो क्या जीत सकता था, नहीं, हम ये नहीं आंसर मिलता, मतलब ये noun clause नहीं है। अगर देखिए, अगर उसने ट्राई किया होता तो वो जीत सकता, या ऐसा ट्रांसलेशन हो जाता है, कंडीशन एक्सप्रेस करता है, इसलिए ये क्या हो गया? एडवर्ब क्लॉज। क्या हो गया? एडवर्ब क्लॉज। अब इसके तरफ देखिए, what the teacher asked him, teacher ने उसे क्या पूछा? इफ ही हैड ट्राइड, उसने ट्राई किया था क्या, उसने प्रयास किया था क्या, ये पूछा, मतलब ये कौन सा है क्लॉज? Noun clause.
अब आप मुझे बताइए इसमें से कौन सा noun clause हो सकता है? When he had got train, when he had got train, इसमें से कौन सा noun clause हो सकता है? कौन सा टाइम बताता है और कौन सा noun clause है? एक एडवर्ब क्लॉज है। ओके, सही है आप, ये है एडवर्ब क्लॉज। कौन सा क्लॉज है? एडवर्ब क्लॉज। क्यों? आपने सही अंदाजा लगाया है। What it was seven P M question ही नहीं हो सकता। जब उसे ट्रेन मिल गया था तब सात बजे थे, जब तब मतलब ये एडवर्ब क्लॉज है। ये देखिए, व्हाट आई आस्क्ड हिम, मैंने उसे क्या पूछा। When he had got train, उसको ट्रेन कब मिली थी ये मैंने उसे पूछा। इसका मतलब ये कौन सा क्लॉज है? Noun clause है। कौन सा क्लॉज है? Noun clause. आगे देखते हैं हम noun clause की Functions कौन-कौन सी रहती है। Noun clause के पांच Functions रहते हैं। ये Functions कौन कौन से हैं ये देख के मैंने यहाँ पे लिखा है। Subject of the verb, the object of a verb, the object of preposition और infinitive, in apposition to a noun और pronoun, the complement of a verb with incomplete prediction, जिसका predicate नहीं दिया होता उस वर्ब का कॉम्प्लीमेंट का काम कभी-कभी noun clause करता है। देखिए चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। What he said was true. हम सब जानते हैं subject वर्ब के पहले आता है, वो, वो एक्शन करता है। आई टीच English, इसमें आई subject है, मैं एक्शन करता हूँ टीच करने की। यहाँ पे देखिए what he said was true, what he said, यह है हमारा Subordinate clause और यह है main clause। आप कहेंगे सर main clause का subject कहाँ है? Main clause का subject अंडरस्टूड है, हम उसे आसानी से समझ सकते हैं। It was true, और वो इट क्या है? What he said, what he said मतलब ये है हमारा noun clause as a subject of the verb. क्या है? Subject of the verb. कौन सा वर्ब है? वॉज। दूसरा सेंटेंस देखिए, when he cried, sorry, why he cried is a mystery. What is mystery? Why he cried, it is a mystery. ये भी क्लॉज Subordinate clause subject की जगह आता है, इज का वो subject है, इसलिए हम क्या कहते हैं इसे? Noun clause subject of the verb. ये सेंटेंस देखिए, I hope that you would subscribe, you would subscribe, I hope that. Okay, इस सेंटेंस में What I hope that you would subscribe. मतलब ये जो क्लॉज आया है ये क्लॉज ऑब्जेक्ट की जगह आया है और ऑब्जेक्ट का ही फंक्शन करता है, इसलिए हम इसे कहते हैं noun clause as an object of the verb. I don't understand why he lied. Why he lied. मुझे पता नहीं चल रहा है कि उसने झूठ क्यों कहा। What I don't understand why he lied, मतलब ये भी क्या है? Object of the verb, object of a verb. और यह है noun clause. पहले दो Functions तो आसान है, तीसरा भी आसान है। क्या होता है तीसरे में कि वर्ब की जगह पे वो ऑब्जेक्ट ऑफ प्रीपोजिशन होता है या ऑब्जेक्ट ऑफ इन्फिनिटिव होता है। इन्फिनिटिव टू का base form, to know, to play, to go, to eat, those are the infinitives. There is no meaning in what you say. Subordinate clause कौन सा है? What you से. और उसके पहले कौन आया है? ये प्रीपोजिशन आया है, इसलिए क्या कहते हैं उसको हम? Object of preposition. Object of preposition. Noun clause as an object of preposition. यहाँ पे देखिए, I want to know who won the match. What I want to know, who won the match. Noun clause है और उसके पहले क्या आया है? इन्फिनिटिव आया है, तो हम क्या कहेंगे? Noun clause as an object of infinitive. यहाँ पे सिर्फ मैं इन्फी लिखता हूँ जगह की कमी की वजह से। Your belief that clauses are difficult will be changed. ये देखिए हमारा चौथा फंक्शन, और एक कौन सा है? Noun clause in apposition to a noun. पहले ये समझ लेते हैं कि इन अपोजिशन का मतलब क्या होता है। इन अपोजिशन का मतलब क्या होता है? Our prime minister mister Narendra Modi is a good leader. Our prime minister and mister Narendra Modi, these two sentences speak of the same person. Our Prime Minister speaks about Narendra Modi, Narendra Modi speaks about our Prime Minister. Means Prime Minister and Narendra Modi ji, ये दोनों भी, दोनों ही noun जो है वो एक दूसरे के लिए इस्तेमाल की गई है और इसे हम कहते हैं noun in apposition to noun. Noun in apposition to noun. My friend Abhay is a very good person. My friend वही अभय है, अभय ही मेरा फ्रेंड है। नाउन्स इन अपोजिशन, वही फंक्शन यहाँ पे क्लॉज करता है अपोजिशन का। Your belief that clauses are difficult will be changed. What is your belief? That clauses are difficult.
What will be changed? Your belief that clauses are difficult. Means that clauses are difficult, ये जो है यही आपका बिलीफ है। और आपका बिलीफ क्या है? That clauses are difficult. मतलब इस नाउन के लिए ये noun clause आया है और इसलिए हम कहते हैं noun clause in apposition, in apposition to a noun, noun clause in apposition to a noun. हाँ सर, यहाँ पे देखिए, it is my opinion that clauses are easy. क्या है मेरा opinion? That clauses are easy. और ये ओपिनियन क्या है? इट है। ये अगर मैंने पूरा उठा के इस इट की जगह रखा तो भी चलता है। That clauses are easy is my opinion. Okay, मतलब ये क्या है? Noun clause इन एपोजिशन है। ये भी क्या है? Noun clause इन एपोजिशन। क्योंकि व्हाट से अगर हम सवाल पूछे what is my opinion that clauses are easy, हमको ये जवाब मिलता है। इसलिए ये noun clause in apposition to a noun. और last, noun clause as a complement of a verb of incomplete prediction. My brother is an engineer. ये एन इंजीनियर क्या हो गया? इज का कॉम्प्लीमेंट हो गया। क्या हो गया? इज का कॉम्प्लीमेंट हो गया। इधर क्या है? एन इंजीनियर है, इसी वजह से क्या होता है? सिंगल नाउन है। मगर इस नाउन की जगह अगर कोई क्लॉज आ गया तो क्या कहेंगे हम उसको? Noun clause as a complement of a verb. देखिए यहां पे, his great fear is that he will lose, that he will lose, ये इसकी ग्रेट फियर है, ये इस इज का कॉम्प्लीमेंट है और इसलिए हम क्या कहते हैं? Noun clause, noun clause as a complement to a verb. Okay, ये है पांच फंक्शन। और जाते जाते एक इंपॉर्टेंट चीज, noun clause कभी-कभी विदाउट conjunction भी आ सकता है और उसे हम जीरो दैट noun clause कहते हैं। क्या कहते हैं? जीरो दैट noun clause. और ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि सेंटेंस में दैट का इस्तेमाल नहीं किया जाता, फिर भी हम चेक करने के लिए वहां पे दैट लगा सकते हैं। देखिए, I know you want to learn more about clauses, you want to learn more about clauses, ये हमारा Subordinate clause है। यहाँ पे दैट नहीं है लेकिन हम डाल सकते हैं। I know that, what I know that you want to learn more about clauses, you want to learn, no, okay, I will create more videos. He thinks he can win, What he thinks that he can win. मतलब हम यहाँ पे दैट लगा सकते हैं, लेकिन सेंटेंस में नहीं दिया है, और इसलिए इन क्लॉजेस को कहते हैं हम जीरो दैट noun clause. क्या कहते हैं? Zero that noun clause. अगले वीडियो में मैं आपको एडवर्ब क्लॉजेस के Types के बारे में बताऊंगा। एडजेक्टिव क्लॉजेस की कोई Types नहीं होती है, इसलिए हम एडजेक्टिव क्लॉजेस पे कोई वीडियो सेपरेट नहीं कर रहे हैं, लेकिन नेक्स्ट वीडियो जो रहेगा वो एडवर्ब क्लॉज के बारे में रहेगा। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, I hope that you would subscribe now so that you will get more and more videos about grammar. Thank you very much.